हम हमारे पास से कितने भी भागने की कोशिश करें पर भाग नहीं सकतें कभी ना कभी उसे कन्फरंट तो करना ही पड़ता है ये करने में हमें चाहने वाला हमें हेल्प कर सकता है इसे एक beautiful सी theme के साथ आज़ के हमारी movie Angel Eyes जो 2001 की एक romantic Hollywood movie है ये आती है इसमें दो stranger बहुत ही अजीब से conditions में मिलते है इन तोनों के past life के बारे में secrets है अब आगे क्या होगा ये हम explanation में जानेंगे स्टार्ट करने से पहले में आप सब से request करता हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नामे शैरान एक police officer है ब्रीज पर एक बड़ा हदसा हुआ था इसमें एक आदमी को help कर रही थी इसके बाद ब्रीज के इस हदसे को एक साल गुजर चुका है हमें हमारा और एक main character दिखाया जाता है जिसका नामे catch catch रस्ते से जा रहा था तो उसने देखा कि एक आदमी अपनी गाड़ी में चावी छोड़ कर चला गया है उसे help करने के लिए उससे ओचावी निकाल लेता है तो उस आदमी का wait कर रहा था वो आदमी जब वापस आया तो उसे लगा catch उसकी गाड़ी चुराने वाला था इस वज़य से उससे fight कर रहा था और catch कहता है मैं सिर्फ तुमारी help करना चाहता था इसी के parallel में हम फिर से शेरान को देखते हैं वो एक date पर आई हुई थी date पर as a police officer उससे क्या क्या question पूछे जाते हैं इसकी frustration वो बता रही थी वो कहती हैं सब लोग मुझसे पुछते हैं क्या मैंने किसी को मारा है पर कोई नहीं पूछता क्या मैंने किसी को save किया है dating करना उसे अच्छा नहीं लगता तो जल्दी से घर आ जाती है नेकसिन में हम कैच को उसकी building में देखते है उसके एक neighbor ने घर की चावी घर के बाहर ही रखी थी कोई भी घर में अंदर आ सकता है इसके बारे में उन्हें बता देता है उसकी neighbor और neighbor का बेटा ये दोनों घर में अकेली रहते है उसकी neighbor उसे thank you कहती है उसने पूछा अगर तुम चाहो तो मेरे साथ hangout कर सकते हो कैच किसी भी type के relationship में interested नहीं था तो वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है शारन को उसके brother ने बुलाय था तो उसके पास सोचली की उसका brother कहता है हमारे parents फिर से शादी कर रहे है ये बाद Sharon के लिए बहुत ही आजीब थी उसकी mother और father में हमेशा से जगड़े होते रहते थे brother ने कहा कि वो चाहते है कि तुम भी वहाँ आओ Sharon ने उसके father की नहीं जम थी तो गुशती है कि फादर भी यहीं चाहते है कि मैं वो attend करूँ उसका brother कहता है हम उस्वर बात कर रहे है उसका brother actually अभी भी अपने फादर से डरता है इस बात पर Sharon को बहुत ही गुसा आ गया उससे लगता है कि अपने फादर को लेकर उसने जो भी किया वो ठीक किया था उसका brother भी गुसा हो गया और निकल जाने के लिए कहता है Sharon इन सब चीजों से बहुत ही गुसा थी जब वो एक criminal को पकड़ने के लिए जाती है तो बहुत ही ज़ादा अग्रेसिव थी ये criminal भी उससे गालिया दे रहा था Sharon के पार्टनर ने उसे का तुम आज बहुत ही गुसा हो अपने गुसे पर कंट्रोल करना सीखो Sharon इसे इग्नोर कर दे दिया अगली दिन जब वो अपने को वरकर्स के साथ ब्रेकफास्ट कर रही थी तब आजाना इसे कुछ गुंड़या आए इन्होंने इन पर गोलिया चलाना स्टार्ट कर दिया Sharon बच गए और इनका पीछा करने लग जा दिया ये जो भी हुआ ये सब स्ट्रीट के सामने से Catch ने देखा एक मुमेंट पर Sharon और Catch इन दोनोंने एक दुसरे को नोटिस किया था Sharon क्रिमिनल्स को चेस करते करते एक सुमसान जगा तका के वहाँ पर क्रिमिनल उस पर पीछे से हमला कर देता है उसे मार डालता तब ही Catch ने उसे बचा लिया वो उसके लिए बहुत ही थैंक्फुल थी इसके बाद हम देखते है Catch अपनी मदर की तरह एक लेड़ी के पास आया वो उसे कहता है कि मैं आज एक लड़की से मिला वो पुलिस ओफिसर है इस लेड़ी को यह सब सुनकर बहुत ही अच्छा लगा Catch हमेशा इस लेड़ी का बहुत खैल रखता है रात में शेरन अपने फ्रेंज के साथ बाहर में थी उसे ज़रा अंगमफटेबर लगा और वो वाश्रूम चली गई आज उस पर गोली चली थी पर वेस्ट की वज़े से वो बच गे सब चीजों की वज़े से वो डिस्टब हो चुकी है जब फेसे वापस आई तो कैच उसका वेट कर रहा था शेरन की उसने जान बचाए तो as a thank you उसने उसे बाहर में बुलाया हुआ था ये एक दुसरे को अपना नाम बताते है शेरन पुछती है कि तुमने इस सब किया क्यो मेरी जान बचाने के लिए तुमने अपनी जान दाओ पर लगा दिये वो कहता है कि उस मुमेंट में मैं कुछ भी सोच नहीं सकता था मुझे जो लगा वो मैंने कर डाला और वैसे भी तुमारी जॉब में तुम हमेशा यही चीज तो करती हो strangers को बचाना मुझे लगता है कि फुलिस को और भी जादा क्रेडिट देना चाहिए वो बहुत सारे लोग की जान बचाते है catch इस तरह से सोचता है कि शारन को अच्छा लगा उससे कहती है तुमें भी कॉप बन जाना चाहिए वो कहता है मैं हैट में अच्छा नहीं दिखूंगा यह दोनों इस पर बहुत हसे है इसके बाद यह दोनों जब बहार आए तो शारन पुछती है अगर तुम जाहो तुमें तुमें लिव दे सकती हो catch ने कहा मुझे चलना ही अच्छा लगता है उसे लग रहा था कि शारन ट्रंक है वो गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं उसे फोर्स करकर अपने साथ लेकर गई catch शारन को ही देख रहा था वो बुछती कि ऐसे क्यों देख रहे हो वो कहता है तुम विदाउट यूनिफॉर्म नॉर्मल लोगों की तरह कैसी लोगों की यह में इमेजिन कर रहा था शारन कैच को डारेक्टली उसके घर लेकर आई वो उससे कहती है कि आज जोबे हुआ उसके बारे में सोचना बन नहीं कर सकती है यह उसके लिए बहुत ही ट्रामेटिक था वो यह सब छोड़ कर किसी और चीज़ के बारे में बात करना चाहती थी कैस ने कहा इशायद हमारा मिलना तरह था वो गहती कि ऐसा क्यूँ इसके पीचे क्या लॉजिक हो सकता है कैस कहता है हमारे ब्रेंड में अलग-अलग वेउस होती है हमें जो लोग अच्छे लगते है हम उनके पीचे खीचे जले आते है इन्होंने हैंग आउट किया इसके बाद कैस घर जा रहा था जाने से पहले एक दुसरे को किस कर लेते है घर जाते वग रस्ते से होते हुए कैच अचानक से रस्ते में फ्रीज हो गया था उसके उपर गाड़ी के लाइट साय तुसे अपने पास्ट के बारे में याद आ रहा था उसका अब एक बहुती डेंजरस एक्स्पिरियंस है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा अगले दिन शेरन अपनी मदर से मिलने के लिए आई उसकी ब्रदर की वाइफ घर से निकल ही रही थी उसका हाल उससे पूछ लेती है उसके ब्रदर की वाइफ ने का तुम्हें भी तुम्हारे पैरेंस के शादी में आना चाहिए सबको अच्छा लगेगा शेरन अपनी मदर से मिलकर पुछती है यह अचाणक से यह सब क्या चल रहा है आप दोनों फिर से शादी क्यों करना चाहते हो मदर गहती है हम इस मैरेज के लिए फिर से एफ़स लेना चाहते है एक नई शुरुवात करना चाहते है शेरन कोई बास सही नहीं लगते उसे लगता है कि पहले जैसा था वैसा ही चलता रहेगा उसके फादर उसकी मदर को बहुत मारते थे इसी वज़े से उन्हें हिट करती है एक दिन फादर ने मदर को बहुत मारा था तो शेरन ने पुलीस बुला ली इसके पास Sharon उसके फादर ने कभे भी एक दूसरे से बात नहीं की Sharon किसे से बात करना चाहती थी उसी किसी के सहारे की जरूरत थी तो उसने catch को call किया अगली सुबा breakfast पर date के लिए जाने वाले थे सुबा हुई तो Sharon बहुत exhausted थी वो रात बर सो नहीं पाई वो अपनी date cancel कर देती है पर already catch वहाँ पहुच चुका था Sharon नहीं आई तो गुसा हो गया वो उससे कहता है कि जब तुम किसी को भी date देती हो तो सामने वाले आदमी को उसका पूरा schedule change करना पड़ता है तुम्हें इस तरह से नहीं करना चाहिए Sharon ने उसे sorry कहा वो कहती कि मैंने तुम्हें message छोड़ा था catch के हाथ में coffee थी तो एक coffee उसने मांग ली catch गुसा है फिर वह उसे दे देता है Sharon को catch बहुत ही अजीब लगता है वो उससे बुछती कि तुम करते क्या हो वो इसके बारे में catch उसे कुछ भी नहीं बताता उसने उससे बहुत सारे personal question पुछे वो catch कुछ भी बता नहीं रहा था उस पर cheat गई कहती है तुम अगर मुझे कुछ भी बताओ के नहीं तो हम यह चीज़े आगे कैसे बढ़ाएंगे catch कहता है मेरी एक ही condition है कि अब से इस moment से तुम मुझे जानना start करो बास्ट के बारे में वो कुछ भी बताना नहीं चाहता इस बात पर इन दोनों में जगड़ा हो गया और catch वहाँ से चला जाता है शारन बहुत इंडरस्टेट थी तो उसका पीछा करते करते उसके घर तक आगे catch की घर में आकर देखा तो कुछ भी furniture रगणा नहीं था वो बुझती कि तुम ऐसे यह से रह सकते हो catch कहता है सारे बास्ट के बारे में भुला कर वो फिरसे जिरो से start करना चाहता है उसे बाकी चीज़ों के बारे में पता नहीं पर एक चीज वो firmly जानता है शारन के लिए उसकी strong feelings है इस सब के बारे में शारन ने अपने कोवरकर को बताया कोवरकर को catch के बारे में कुछ भी information नहीं मिलती कहता है तुम्हें careful रहना चाहिए नेकसिन में catch फिरसे old lady के बास आया हुआ था वो कहता है कि शारन मुझसे मिलने के लिए आई थी ये lady उसके लिए खुश है catch ने का वो मुझपर जरा नाराज है वो कहती है उसे sorry कह देना catch कहता है कि मेरी कोई भी गलती नहीं थी इस lady ने का फिर भी sorry कह दो जब भी आदमी sorry कहते है तो लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है catch ने बहुत सोचा रात में तीन बज़े उसे call करता है कहता है कल हम डेट पर जा सकते है ये morning में ही मिले breakfast किया उसके बाद पुरा दिन पिकनिक के लिए चले जाते है एक beautiful के लेक के बास आये हुए थे catch कहता है कि चलो हम swimming करते है शेरन ज़रा कत्रा रही थी तो catch हाइट बर गया वहाँ से जम करता है शेरन भी उसके पीछी बीचे आके ये पानी में किस करते है और फिर intimate हो गए नेक सिन में catch अपने हॉलवे में एक छोटे लड़के को खेलते होए देखता है उसे फिर से अपनी memories आई और वो disturbed हो गया था शेरन को call आया उसके ब्रदर ने उसकी wife को बहुत मारा था उनके neighbors ने पुलीस बुलवाई थी शेरन के फादर की तरह ही उसका ब्रदर भी अपनी wife को मारता है इस बात से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए उनी ब्रदर की wife से बात करती है कहती है जो भी हुआ मुझे सच सच बता दो ब्रदर की wife ने का कि इतना बड़ा issue नहीं है वो सिफ ज़रा गुस्सा हो कया था वैसे भी उसे बहुत बुरा लग रहा है शेरन कहती है शुरुवात इसी तरीके से होती है आज तुमें मारा है कल तुमारे बच्चों को मारेगा ब्रदर की wife ने का कि हमारे बीच में मत पड़ो जो भी होगा हम देख लेंगे शारन अपने ब्रदर की बास आई वो कहती है तुम भी फादर की तरह हो उसे जोर से पंच मारती है थोड़ी देर में कैच उसे सहारा देने के लिए उसके घर आ जाता है वो रोकर कहती है कि मुझे जो सही लगा मैंने वही किया था उसके फादर उसकी मदर को मार रहे थे उसने पुलीस को बोला है एक सही चीज की पर फिर भी उस incident के बाद उसकी फैमिले ने उसे accept नहीं किया कि आज कहता है तुमने अपनी मदर को help करना चाहा इसमें तुमारा कोई भी fault नहीं है अगली दिन शेरन काम पर थी एक क्रिमिनल को उसके ब्रदर के साथ उसने पकड़ा वो उसे समझा दी है तुमारा ब्रदर अभी भी छोटा है उसे भी इस काम में मत धके लो तुमारे ब्रदर के बास एक chance है वो अपने life सही से जी सकता है शेरन कभी-कभी aggressive है पर फिर भी लोगों का वो खैल रखती है उसकी कोवरकर को देखकर बहुत अच्छा लगा वो फिर कैच से मिलने के लिए आए वो कहती है मेरे मदर और फादर फेसे शादी कर रहे है उसे वहाँ जाना चाहिए या नहीं इस बात को लेकर वो ज़रा confused थी कैच कहता है अगर तुम चाहो तो मैं तुमारे साथ आ सकता हो शारन को भी आइडिया अच्छा लगा आज शारन कैच के ड्रॉवर्स में कुछ टॉइस देखती है उसने उसे इस टॉइस के बारे में पूछा तो कैच कहता है तुम्हें मेरी परसनल चीज़े नहीं देखनी चाहिए तो ज़रा गुस्सा हो कया था इस बात को जाने देते है और डेट पर आ जाते है चलते चलते एक जैस के बार के सामने आए शारन ने नोटिस किया कैच इसमें बहुत इंटरस्टेड है तो उसे अंदर लेकर जाती है कैच का इस म्यूजिक पर बहुत कॉंसेंटरेशन था वो शारन के साथ डांस करता है डांस के बाद वो खोड ट्रमपेट बजाने के लिए चला कया उसने एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा सेशन किया यह बजाते हुए उसे फिर से अपने पास्ट की याद आ रही थी वो डिस्टब होकर यहां से बाहर आ गया शारन कहती है तुम तो बहुत ही डालेंटेड हो बाहर की वो आके तब इनका पीचा करते करते बाहर का उनर पहुच जाता है वो आकर कैज को स्टीवन लेंबर्ड बुलाता है वो गहता है बहुत दिनों से तुम आये नहीं मैंने जब तुमारा आवास सुना तो एक ही जटके में पहचान गया यह तुम ही हो कैज जैसा प्रिटेंड करता है कि उस आदमी को जानता ही नहीं शारन उसे कंफरंट करती है कहती है या जो भी तुम कहते हो सब कुछ जूट है या हमारी रिलेशन्शिप भी जूट है कैज इसके बारे में कुछ भी बात नहीं करता और यहां से चला जाता है शारन को भी अभी उसका नाम पता चला तो इसके बारे में उसने सर्च किया उसे पता चला कि ब्रीज पर जो हचसा हुआ था इस पर कैज भी था पर कैज का रियल नाम है स्टीवन मूवी के फर्स्ट में प्रीज पर शारन जिस आदमी को बचाया था यह स्टीवन ही था इस एक्सिडन में स्टीवन के साथ उसकी वाइफ और बेटा था इन दोनों की टेट हो गई थी शारन फे स्टीवन के वारे में और भी पता करने के लिए उसके घर बचली गए एक्सिडन के बाद स्टीवन कभी घर पर ही नहीं गया जो भी हुआ था इस सब की मेमरीज वो ब्लॉक करना चाहता था उसे अपनी वाइफ और बेटी की याद ना है इसलिए वो अकिला ही रहता है अगले दिन शारन ने कॉल लगा कर स्टीवन को उससे मिलने के लिए बुलाया वो उसे सेमेटरी लेकर जाती है कहती है तुम्हारी वाइफ और बेटी की टेथ हो चुकी है तुम्हें इस बात को कंफरंट करना पड़ेगा स्टीवन इस बात को एकसेप नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इन सब चीजों की वज़े से शारन बहुत ही परिशान थी वो अगली दिन काम पर भी नहीं जाती है उसका कोवर कर उसे देखने के लिए आया वो कहता है कि तुम्हारी तबियत तो ठीक है तुम्हारी लाइफ में जो भी चल रहा है इसे जल से जल सौट आउट कर लो अगर तुम ऐसी रही तो जादा दिन तक में तुम्हारी ले कवर नहीं कर सकता उसके कोवर गर की वाइफ अपरिगनन थी अपने आने वाले बेटे के लिए उसे सही से काम करना है इस सिट्टी को क्राइम फ्री बनाना है शारून को बता चला कि जिस ओर लेडी के पास ठीवन जाता है वो एक्चुल में उसकी वाइफ की मदर है वो उससे मिलनी की लाई जो भी हुआ था इस सब के बारे में उसने उसे बात की उसकी मदर इनला ने कहा एक्सिडन्ट के बाद उसने अपने आसपास एक वाल बना ली है वो किसी को भी अंदर नहीं आने दिना चाहता उस एक्सिडन्ट के बारे में बात नहीं करना चाहता पर आशकल बहुत सारी चीज़ों में उसने चेंज किया था उसका घर अगर तुम देखोगी तो उसे renovate करने लग गया था वो तुमारे बैर में पढ़ चुका है एक अच्छी प्रोग्रेस है शारन कहती है इसायद मैंने उसे खो दिया मैं चाहती थी कि अपनी feelings को confront करे Mother-in-law कहती है जब सही time आएगा तो recover करेगा इसे हम हरी कर नहीं सकते है अब शारन के parents की marriage का time आ चुका था वो इसमें अकेली ही कई हम स्टीवन को देखते हैं यो cemetery आ चुका है वो अपनी वाइफ और बेटे के ग्रिव उपर गहता है मेरा सब कुछ लूट गया था एक सेगन में सब कुछ बरबात हो गया जिस दिन accident हुआ तब स्टीवन के बेटे का बड़े था ये family बहुत ही खुश थे इस पल को याद करता है उसके बेटे ने अपना toy स्टीवन पर वेका इसी वज़े से accident हुआ था स्टीवन को लगता है कि उसे गाड़ी slow चलानी चाहिए थी उसने regret किया कि अपनी family के साथ और भी times spent करना चाहिए था उसने realize किया उसकी wife और बेटा उससे खुश ही देखना चाहते वो ने बताता है कि मैं अब फिर से प्यार में हूँ मैं हमेशा तुम दोनों से भी बहुत प्यार करता रहूँगा अब वो अपनी bad और happy इन दोनों memories को नहीं भूलेगा अपनी आगे वाली life को उसने accept किया है इसी के parallel में शेरन जब parents के शादी के party में थी तो अपनी mother से मिली वो जाकर father से भी बात करना चाहती थी वो पुछती है क्या मैं अभी भी इस family का part बन सकती हो क्या आपको लगता है कि मुझे यहाँ होना चाहिए था फादर कहता है कि मुझे लगता है कि अब मेरी कोई भी पेटी नहीं है शारन रोते हुए नीशे आ गए सब लोग शारन के parents के बारे में उनकी memories बता रहे थे तो शारन भी एक share करती है उसने का मुझे सब bad memories ही याद आ रही थी पर हम जब family थे उसमें कुछ beautiful moments भी थे हम जब छोटे थे तो मैं और मेरा प्रदर एक दिन खेल रहे थे एक alien invasion का game था हमारे फादर हमारे पास आये उन्होंने हमें couch पर फेका और वो खोद भी alien जैसे आवाज निकालने लग गए वो दिन बहुत ही beautiful था ये story सुनकर उसके फादर उसकी मदर सब लोग रोने लग जाते है इसके बाद Sharon यहाँ से चली गई गर के बाद Stephen उसका wait कर रहा था Sharon पूछती कि तुम यहाँ कैसे कहता है कि तुमने मुझे invite किया था Sharon ने Stephen को sorry कहा वो कहती कि मुझे तुम्हें पूछ नहीं करना चाहिए था मुझे लग रहा था कि सब कुछ चीज़े perfect होनी चाहिए पर मैं गलत थी Sharon ने कहा मेरे parents ने मुझे accept नहीं किया Stephen कहता है कि यह उनका ही loss है तुम किसी के भी life में होना एक blessing की तरह है इस sweet सी बात सुनकर Sharon को रोना आने लग गया Stephen ने कहा कि मेरे wife और बेटे को देखने के लिए गया हुआ था मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में कहा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ Sharon ने उसे कले लगा लिया I love you कहा इसके बाद ये दुनों गाड़ी में बेटे इस बाद Stephen ट्राइव करता है उसके सारे फियर छोड़ कर वो life में आगे बढ़ना चाहता है अगर हम मूवी में देखे तो Sharon और Stephen इन दोनों का पास था जिसों भाग रहे थे Finally इसे उन्होंने confront किया Life में आगे बढ़ने के लिए एक दूसरे को उन्होंने help कि अपनी आगे आने वाली जिंदगी सही तरीके से शुरू कि इसी beautiful ending के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल निटिविशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए